सुरील सेठी किस आतार में आ रहे हैं बाव बली को टक्कर देने के लिए हलो दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलिगराद के फिल्मी गल्यारे में आज जहां मैं बात करूँगा कि सुरील सेठी प्रिये दर्शन के साथ एक फिल्म मनाने जा रहे है और जिसका फर्स्ट लुक जारी किया गया है और माना जा रहा है कि ये फिल्म पांसो करोड का धमाका करेगी जी हाँ दोस्तों और इस फिल्म का नाम है मरकंडन लाइन आफ अरेबियन सी और इस फिल्म में सुरील सेठी के साथ प्रभूदेवा और मोहनलाल भी है और इस फिल्म का निर्देशन करेंगे प्रिये दर्सन और प्रिये दर्सन और सुनील सेठी करीब दस साल के बाद दोनों साथ आ रहे हैं इस फिल्म में सबसे बड़ी बात ये है कि इस फिल्म में सुनील सेठी एक का जो किरदार है वो बहुत ही लाजवाब है लोगों का मानना है कि उनका किरदार इतना अच्छा है कि वो आराम से बाहवली को टकर देजेगा क्योंकि जब से उनका फस्ट लुक जारी हुआ है वो सोसल मीडिया, इंस्टाग्राम, ट्यूटर हर जगे तहलका मचा रहा है इस फिल्म की कहानी जो है सोलोही सताबदी के एक समुद्री योधा के उपर बेश्ट है जिसकी भूम का सुनिल सेठी निभा रहे हैं जो कि अरब सागर के एक जाबाज योधा के रूप में है और दोस्तों इस योधा का नाम है मरकर जिसे अरब सागर का सेर कहा जाता है और सबसे बड़ी बात है कि सुनिल सेठी की जो उम्र है वो 58 साल की हो गई है लेकिन सुनिल सेठी आज भी ऐसे लगते हैं जैसे उनकी उम्र 30 साल की हो फिटनेस उनका लाजबाब है इसलिए सुनिल सेठी को इस फिल्म के लिए साइन किया गया है और इस फिल्म को रिलीज किया जाएगा 2020 में सुनिल सेट्टी की और बहुत सारे फिल्मे हैं जिन्होंने धमाकेदार बॉक्स ओफिस पर प्रदसन किया था जैसे कि उनके एक फिल्म आई थी क्रोध फिर उनके एक फिल्म आई थी बलवान और बलवान ये वही फिल्म है जिससे सुनिल सेट्टी ने फिल्म इंडिस्ट्री में कदम रखा था और उसके बाद उनके एक फिल्म आई धड़कन वो धड़कन ऐसी थी कि जो सब की धड़कन मन गई और एस फिल्म में सुनिल सेट्टी जी के साथ थे हमारे खिलाली कुमार अक्षे कुमार और इन दोनों के बीच फसी हुई थी सिल्फा सिट्टी और फिल्म एक और आई थी दिल जले, अमरेश पुरी और अजेव देवगन वाह! क्या फिल्म थी? इस फिल्म के बारे में एक बात कही जाती है कि उस समय का अगर कोई युवक इस फिल्म को नहीं देखा है तो उसकी जवानी बेकार है क्योंकि इस फिल्म में अजेव देवगन ने एक ऐसे प्रेमी की कहानी निभाई थी जो आज की तारीख में देखने को नहीं मिलता है और फिर इसके बाद सनिल सेठी के एक फिल्म आई थी बिनासक वाः क्या फिल्म थी और उसके बाद धीरे धीरे सनिल सेठी ने फिल्मों को अलविदा कह दिया था क्योंकि उनका अपना एक बिजनस है और दोस्तों मैं आपको ये بتाना चाहता हूँ कि जो फिल्म बाहुबली को टक कर देने के लिए आ रही है उस फिल्म को सिर्फ हिंदी में नहीं तमिल तेलगू मल्यालम में बनाया जा रहा है और इस फिल्म का बजट रखा गया है डेर्ड सो क्रौन रुपए और इस फिल्म की सुटिंग शुरू होगी अपरैल में तो दोस में बनाया जड़ि H